Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. Today chapter कृषि भूमि खरीदने हेतु जरूरी TIPS. क्या कृषि भूमि फायदे का सौदा हो सकता है, उसकी खरीद बेच या farming, ये भी कंपैरिजन करेंगे कि देखिए कितने सदियों से किसान खेती बाड़ी करता रहा है, लेकिन वो उसकी आर्थिक स्थिति उतनी मजबूत नहीं हुई जितनी होनी चाहिए थी। आजकल नई नई टेक्निक, खाद बीज, इंस्ट्रूमेंट आने से और खेती करने के तरीके बदल गए हैं, तो खेती भी फ़ायदे का सौदा है। तो ज़्यादातर खेती की तरफ झुकाव इसलिए है कि एग्रीकल्चर हमारे माइंड और फिजिकल बॉडी को ताकत देती है। देखिए, कोई व्यक्ति अगर ये चाहे कि मैं आराम करूं, तो आराम कोई ऐसी चीज़ नहीं है, करने की नहीं है। आराम तो जब आप थके होंगे तभी आराम होगा, अपने आप हो जाएगा। लेकिन जो लोग आराम फरमाते हैं वो डिप्रेशन में जाते हैं। एग्रीकल्चर एक ऐसा सेगमेंट है, आपको बिजी रखेगा, आप फिट रहेंगे मेंटली भी फिजिकली भी। देखिए, इस फील्ड में डेप्रिसिएशन नहीं है, नो डेप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन ही है। मतलब ज़मीन खरीद बेच के एंगल से अगर देखा जाए तो ज़मीनों के रेट बढ़ रहे हैं, घट नहीं रहे हैं। लोगों ने अच्छा खासा पैसा कमाया है। कुछ लोगों की ज़मीनें एक्वायर हुई हैं, उन्होंने तीन एकड़ से दस एकड़ ज़मीनें बनाई हैं और पैसा बचा दूसरे फील्ड में भी लगाया है। तो ज़्यादातर most of the people wish to spend their retired life in a farm house, क्योंकि फार्म हाउस में जो ज़िंदगी, ताज़ी हवा और काम करने का वहाँ काफ़ी चांसेस हैं। आप कुछ भी काम वहाँ करते रह रह सकते हैं, अपने माइंड और बॉडी को फिट रख सकते हैं, इसलिए लोग प्रेफर करते हैं। देखिए, किसानी में ज़्यादा खुशहाली नहीं भी हो सकती, लेकिन अगर आप ज़मीन की खरीद बेच करते हैं तो उसमें काफ़ी पैसा कमा सकते हैं, लोगों ने कमाया है। तो सबसे पहले आप देखिए proper investigation of area location, जहां पर आप ज़मीन खरीदना चाह रहे हैं। मैं डॉक्यूमेंटेशन, डॉक्यूमेंट की बात नहीं करूंगा, document verification is very very important, but इससे पहले हमें जहां पर आप ज़मीन खरीदना चाहते हैं वहां क्यों खरीदना चाहते हैं, तो उस पर बात करूंगा। तो सबसे पहले सर्च फॉर डिमांडिंग जोन, सरकार का डेवलपमेंटल प्लान, कोई प्रोजेक्ट कहाँ आ रहा है, ये पता आप इन्वेस्टर से, डेवलपर से मिलके कर सकते हैं कि नियर फ्यूचर में, फ्यूचर में कहाँ पर एयरपोर्ट, हाईवे, मेट्रो और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए रिक्वायरमेंट आ सकती है। ये आप किसी भी विभाग में जो कंसर्निंग विभाग है वहाँ से पता कर सकते हैं और इन्वेस्टर से पता कर सकते हैं, क्यों इन्वेस्टर डेवलपर वो आपसे आगे सोचते हैं। तो इसलिए सबसे पहले सर्च फॉर डिमांडिंग जोन, जो अगर आप एनसीआर में हैं, नेशनल रीजनल कैपिटल जहाँ हैं, तो उसमें आपको भले ही थोड़ी दूरी पर आपको कोई ज़मीन मिलती है तो आप ले सकते हैं और उसको बेचकर अच्छा खासा मार्जिन कमा सकते हैं। क्योंकि देखिए जहाँ पर डिमांडिंग जोन है वहाँ पर लोगों ने पाँच दस लाख की भूमि पर एकड़ खरीद करके अस्सी नब्बे करोड़ तक पर एकड़ के हिसाब से बेच करके अच्छा खासा पैसा कमाया है। तो सबसे पहले search for demanding zone government plan project का ध्यान रखिए। दूसरा, rights and restriction state matter rules, state के रूल्स भी थोड़ा सा जानकारी होना जरूरी है कि स्टेट के क्या रूल हैं, फेवरेबल हैं या आपके फेवर में नहीं हैं। तो क्योंकि जैसे कर्नाटका स्टेट को लीजिए, कर्नाटका स्टेट में क्या है, वहाँ पर फार्मर ही एग्रीकल्चर भूमि खरीद सकता है। और फार्मर की आप कहेंगे डेफिनेशन क्या है, तो फार्मर जैसे फादर है, ग्रैंड फादर है, ग्रेट ग्रेट ग्रैंड फादर है, वो अपनी भूमि farming करते आ रहे हैं, वो फार्मर है। दूसरी कंडीशन वहाँ पर ये है कि non agriculture income should not be exceed rupees two lakh per year year, तो वो वहाँ पर वही लोग खरीद सकते हैं। तो आप भी अपनी स्टेट में जहाँ खरीद रहे हैं तो ये देख लीजिए कि स्टेट के रूल क्या हैं, क्योंकि जैसे कर्नाटका स्टेट में रेस्ट्रिक्शंस हैं, क्या दूसरी स्टेट में भी हैं या नहीं, ज़्यादातर में नहीं है, आप भूमि खरीद सकते हैं। फाइनेंशियल स्टेटस प्राइस कंपैरिजन, आपका अपना स्टेटस क्या है, आप मिडिल क्लास फैमिली में आते हैं या अनाप शनाप पैसा तो आप जो मर्जी कर लीजिए, नहीं तो आप प्राइस का कंपैरिजन कीजिए कि प्राइस दूसरे लोगों ने वहाँ पर कुछ क्या रेट है, उन्होंने किस भाव से खरीदी है या रेट क्या है, ये पता लग जाता है। क्योंकि सर्कल रेट होता है, ये रजिस्ट्री ऑफिस से पता लग जाएगा कितनी सर्कल रेट से उसकी रजिस्ट्रियाँ होती हैं। तो वो अपना स्टेटस भी देखिए और प्राइस कंपैरिजन कीजिए, तभी देखिए <clears throat> क्योंकि ये सब रजिस्ट्रेशन चार्ज और म्यूटेशन चार्जेस वगैरह का ये आपको देखना होगा, आपका स्टेटस के हिसाब से खरीदिए। हालांकि कुछ लोगों ने दूसरी भी दिशा पे पैसा कमाया है, जैसे <clears throat> मान लिया रुपये आपके दस बारह लाख रुपए हैं आपके पास और आप भूमि खरीदना चाहते हैं, तो और आप ये ऐसा किया है लोगों ने और आपने अस्सी लाख का सौदा कर लिया, ये किया है, चार एकड़ भूमि खरीदी, ये आपका अस्सी या नब्बे लाख या करोड़ का समझिए। तो इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर सेल एग्रीमेंट दे दिया, अब ज़मीन खरीदने का और आगे फिर बे, बेचने के लिए से, सेलिंग सेलिंग भी साथ ही साथ कर दी और इन्होंने इन्वेस्टर इन्वेस्टर या डेवलपर से बात की और वहाँ पर उनसे यहाँ भी छः महीने का टाइम ले लिया और यहाँ तीन महीने का ले लिया। तो ये खरीदने के साथ साथ ये बिक भी गई और अच्छा खासा मार्जिन इन लोगों ने कमाया। लेकिन मैं ये एडवाइस नहीं करूँगा क्योंकि ये हाई रिस्क हाई प्रॉफिट तो है, लेकिन इसमें देखिए हर व्यक्ति ये बियर नहीं कर सकता कि किसी के सेल एग्रीमेंट डाउन पेमेंट अगर डूब जाए तो क्या वो बियरेबल है उसके लिए। तो ये अलग अलग सोच है, लेकिन लोगों ने इस तरह किया है, इसलिए मैंने ये बताया है। अब देखिए पर्पज ऑफ परचेजिंग लैंड, इसका पर्पज क्या होना चाहिए। एक तो देखिए फार्म हाउस, फार्म हाउस है और farming है, कौन सा पर्पज है, तो पर्पज अपना लेके चलिए कि किस पर्पज के लिए आप खरीद रहे हैं, या आपका पर्पज ये है कि फार्म हाउस बना देंगे या किसानी करेंगे और फिर उसके बाद अगर अवसर मिला तो उसको बेच के पैसा कमाएंगे, सस्ते से लिया महंगे में बेचा, तो ये पर्पज होना भी जरूरी है। तो फिर है एनवायरनमेंटल, एनवायरनमेंटल कंडीशंस, वो उस एरिया की क्या कंडीशंस हैं, सॉइल क्वालिटी, सॉइल क्वालिटी क्या है। आप सब्जियां उगाना चाहते हैं, फ्रूट उगाना चाहते हैं, लेकिन पता लगा कि वहाँ पर उस टाइप की भूमि नहीं है, तो आजकल तो सॉइल क्वालिटी की जो स्क्रूटनी हो जाती है, उसका, उसकी वेरिफिकेशन हो जाता है कि वो क्या है। वैसे भी लोगों से पता लग जाता है कि वो क्या वहाँ उगाते हैं, तो सॉइल क्वालिटी क्या है ये भी देखिए। वाटर लेवल, वाटर लेवल कितना है, ऐसा नहीं है कि हज़ार बारह सौ फीट नीचे पानी है और आपको खर्चा ज़्यादा बढ़ेगा, आपको पंप सेट भी लगाएंगे। रेनफॉल का क्या एवरेज रेनफॉल है, रिवर कोई छोटा मोटा कैनाल है जिससे आप पानी की सिंचाई कर सकते हैं, या ये सब भी आपको खरीदने से पहले ध्यान करना चाहिए। अवेलेबिलिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, बिजली मिलेगी, श्रमिक मिलेंगे, ह्यूमन अवेलेबिलिटी है नहीं है, किस रेट पे है। डिस्टेंस फ्रॉम your residence, जहाँ पर आप ज़मीन खरीद रहे हैं उसका कितना डिस्टेंस पे है। वैसे बेटर यह है कि 15 किलोमीटर टू 20 या 25 किलोमीटर तक कोई दूरी नहीं है। ऐसा नहीं हो कि आपको अपने फार्म में या अपने खेत तक जाने में पूरा दिन लग जाए और वो आप या फिर आ ना सकें, पूरा दिन वहीं खपत हो जाए आने जाने में, तो आप ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर पाओगे। और लास्ट है law and order situation in the state.
क्राइम रेट क्या है, क्योंकि क्या होता है कि फसल आपने लगाई और काट कोई और ले गया तो ये ऐसा हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी, तभी आप ज़मीन खरीदने में हाथ डाल सकते हैं, नहीं तो आपको घाटा होगा। ये नहीं है कि किसी दो व्यक्ति ने वहाँ ज़मीन खरीद ली और आप भी खरीदने चल दिए। पहले ये फैक्टर जानिए। लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, जैसे नॉर्थ से काफ़ी लोगों ने एमपी में ज़मीनें खरीदी और 50-50 एकड़ ज़मीन बहुत सस्ते में खरीद गए, लेकिन वहाँ पर नक्सलाइट की सिचुएशन है, नक्सलाइट वहाँ पर। लेकिन ये दूसरी बात है कि उन्होंने उनसे भी सेटिंग कर ली। तो लेकिन कहने का तात्पर्य है law and order situation in the state, ये भी देखना ज़रूरी है। तो आज के में सिर्फ आपने सेल एग्रीमेंट देने से पहले सिर्फ आपने ये जानकारियाँ हासिल करनी है कि कृषि भूमि खरीदने हेतु क्या ज़रूरी चीज़ें हैं, ये चीज़ें ज़रूरी हैं, और प्रेफर करिए कि वहाँ पर डिमांडिंग जोन है तो आप थोड़ी महंगी भी खरीदेंगे तो उसके आपको अच्छे रेट मिल जाएंगे बेचने से। तो ये था कि कृषि भूमि खरीदने हेतु ज़रूरी है। Have a nice day, thank you.